गुड मॉर्निंग एंड विल्कम बैक टो चैनल स्टूडेंट तो आज आप लोग के लिए जारकन बोर्ड के लिए रिजल्ट्स रिलेटेड बहुत बड़ा अपडेट आ गया है जारकन बोर्ड हो जैक बोर्ड, ICAC या CBAC सबका रिजल्ट्स रिलेटेड एक नोटी है ठीक है ये आज का पेपर प्रभात खबर 17 तारी के आज ही का पेपर में दिया हुआ है देखिए रिजल्ट को लेकर के कब बताया जा रहा है कि कब आ सकता है रिजल्ट उसे पहले बताया जा रहा है कि परिनाम चाहे जैसा भी हो पॉजेटिव सोच और भविश के लिए तयारी करे ठीक है रिजल्ट कुछ भी आए टेंसन नहीं लेना है ज्यादा लोड नहीं लेना है देखिए तो सबसे पहले जैक बोट का हम लोग देख लेते हैं दूसरे चरण यानी जुलाई के प्रथम सब्ता में यह भी जारी कर दिया जाएगा थिक है यह निकि पहले सब्ता में 30 तारिक को मतला पहले सब्ता में बोल रहे हैं इसी महीना जून के तीस तारिक तक 10-12 का result आ जाएगा ठीक है और जो आपका बाए है arts का वो लोगों का अगला सप्ता मतलब next month जो है जुलाई में प्रथम सप्ता में आ जाएगा ठीक है first week में ही आ जाएगा वही ICSC के लिए भी दिया गया है कि center पर भेज दिया गया है copy जांच करने मुल्यांकन कारिक खत्म कराया जा रहा है दसवी की विद्यार्थियों का अंख का आकलन चल रहा है वही बारवी की तीनों संका है that means arts science commerce में सामिल विद्यार्थियों का मुल्यांकन तेजी से हो रहा है बोर्ड 15 जुलाई तक 10 वी और 12 की result को भी जारी करने की तैयारी में वहीं CBAC के लिए बोर्ड ने 20 जुन तक 10 वी और 30 जुन तक 12 वी बोर्ड का मुल्यांकन कर अंक उपलब्द कराने के निर्देश दिये है मुल्यांकन का रिजल्द खत्म करनी की जिम्यदारी एक्सपर्ट से छको को दी है उम्मीद है कि 10 वी का result जुलाई के पहले हफता और 12 वी का result 25 जुलाई तक जारी हो जाएगा ठीक है तो यहीं आपका result से related एक बहुत बड़ा update है तो बस result का इंतजार किजिए और देखे क्या क्या कहा गया है देखे मौसम भी सुहाना हो गया है बारिश का मौसम आ गया है बारिश होना start भी हो गया है देखे क्या है कि Jack CBAC वा science, arts और commerce का result एक दो दिन के अंतराल में जारी किया जाएगा इसके बाद CBAC और ICAC का result जारी होगा ऐसे में विद्यार्थियों के साथ अभिवाबक की भी चिंता बढ़ गई है जैसे जैसे result आने वाला रहता है वैसे वैसे tension सबका बढ़ जाता है तो सबका tension बढ़ा हुआ है विद्यार्थियों ने दो वर्स online पढ़ाई करने के बाद offline पर इच्छा दी है इससे result को लेकर विद्यार्थी चिंतित है इंचन का बात है ही भाई कि online आप दो पढ़े है offline exam दिये है थोड़ा सथ tension बना गया है तो अभिवाबक का कहना है कि उनके बच्चे exam के result को लेकर tension म है मनुवेग्यानिक बच्चों की इस परिस्थिती की result phobia कह रहे है तो मनुवेग्यानिक कह रहे है कि अभी result phobia हो रहा हर किसी को result related डर है दर जायज है कि भाई offline online पढ़े थे offline exam दिये है तो थोड़ा सा तो tension है बढ़ टेंसन नहीं लेना है आप लोगों को खुश रहिए मस कुछ नुमा महाल बनाए बच्चे को संभाला जा सकता है बच्चे दवाब में ना आए इसके लिए अभिवावक का साथ महत्पूर्ण है ठीक है अब यहां पे कुछ अभिवावक ने अपना राई दिया है कुछ बच्चों ने राई दिया है ठीक है तो यह सब आप लोग चाहे तो पढ़ सकते हैं, हम लोग देखते हैं, मनुवग्यानिक का क्या राय है, तो देखे, भूमी, डॉक्टर भूमी का सच्चर एक मनुवग्यानिक है, उनका कहना है कि रिजल्ट को लेकर बच्ची अक्सर तनाव महसूस करते हैं, अभिवावक दूसरे के दर्शन देख कर अपने बच्चों पर दवाब ना बनाएं, ठीक है, ऐसा होता ही है, बहुत जगा होता है, हाला कि मेरे केस में ऐसा कुछ नहीं था, मेरा कोई प्रेशर नहीं था, मैंने बिंदास एक्जाम दिया, और अच्छा रिजल्ट भी आया, जिसके लिए मेरे घर से भी कोई प्र प्रेशर नहीं था, कि इतना रिजल्ट लाना है, उतना लाना है, अच्छा रिजल्ट राया, और अच्छा आगे तक पढ़ाई चलता ही रहा है, दूसरों के परदर्शन को देखकर बच्चे दवाब डालते हैं, फिर एक्जाम का रिजल्ट ओवर थिंकिंग का विशय नह है, ठीक है, सिर्फ 10-12 रिजल्ट नहीं है, उसके आगे भी अभी बहुत एक्जाम, बहुत रिजल्ट आना है, तो पहले में ही आ करके डिपरेशन में नहीं चले जाना है, सिर्फ एक ही परिच्छा अंतिमलच नहीं दिला सकता है, तना आप की स्थिती बनने पर दूसरों स अपनी चिंता साजा करें, परिवारवत दोस्तों से खुल कर बात करें, रिजल्ट को लेकर नकारात्मक सोच आये तो खुद को दूसरे काम में वैस्त करें, ठीक है, बीजी रहें, ज्यादा लोड नहीं लें, सब सही रहेगा, ठीक है, तो यहीं है आप लोगों का एक अप ठीक है, तो चलिए यह वीडियो को अपने सभी लोगों को शेयर कर दें, और वीडियो अगर आप लोगों के लिए हिल्फुल रहा है, तो वीडियो को लाइक जरूर करें, और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, ताकि इस रिजल्ट से रिलेटेड जो भी अपडे कि बच्चे पर अच्छे नंबर लाने का प्रेशर ना डाले, किसी अन्य से अपने बच्चे क्तुला ना करे, नंबर ज्यादा हो या कम समाने रूप में देखें, परिनाम आने पर बच्चे को कोई बहस ना करे, बच्चे पर भी किसी प्रकार के टिपनी ना करे, हर हाल में अपने बच्चे को सपोर्ट करें अभिभावक के लिए ज़रूरी है जो भी पैरेंट्स है ये बात को ज़रूर ध्यान रखें और बच्चे के लिए क्या ध्यान रखना है कि घवराना नहीं है सैयम बना कर रखें इस रिजल्ट को अंतिम नहीं माने परिणाम नहीं परिणाम को अपना भविष्चे ना जोड़ें खुद का आकलन करें और आगे बढ़ें और इन बातों का ध्यान रखें कि घर पे खुशनुमा महाल बनाए रखें बच्चों के साथ आउटिंग पर जाएं अभिभावक खुद भी रिलाक्स रहें असाफलता के लिए बच् इक्स्ट वीडियो में तब तक लिए बाइन टेक केर